हेलो गाइस आज हम एसेड और बेस की डिटेक्शन करने जा रहे हैं with the help of turmeric paper तो firstly I will tell you that how you can make turmeric paper at your home तो हमें turmeric paper हम बना कैसे सकते हैं आप filter paper ले लो या फिर आप A4 size का paper ले लो दोनों पे result अच्छे आते हैं तो मैंने जो है यह A4 size का paper ले लिया तो अब मैं क्या करूँगी यह मैंने थोड़ी सी turmeric जो है औरड़ी बेट करके रखी हुई है अब with the help of cotton I will make turmeric paper तो आपने इसे कैसे बनाने just rub it properly तो रब करने के बाद जब हम टर्मरीकिस के उपर रब करेंगे properly तो इसे थोड़ी देर हम ड्राई करने के लिए छोड़ेंगे और सूखने के बाद यह जो मैंने और पहले बना के रखा हुआ है यह हमारे पास ऐसा कुछ result आएगा यह है मेरा dried turmeric जो paper है अब इसकी help से हम यह चेक करेंगे कि आपके पास कोई भी given compound जो है वो acid है या फिर base है तो I have taken vinegar तो जो vinegar होता है उसमें citric acid होता है आप lemon juice लेलो नीमपू का रस लेलो उसमें भी citric acid होता है और इसके इलावा मैंने जो है थोड़ा सा अपने पास soap solution रखा हुआ है जो soap का solution बनाया हुआ है साबुन का और अगर आप soap solution नहीं use करना चाहते हो then you can use baking soda also तो baking soda लेलो यह मेरे पास मैंने baking soda भी रखा हुआ है अगर यह अविलेबल नहीं है then you can use detergent also detergent से भी आप रिजल्ट चेक करके देख सकते हो तो लेट्स किट स्टार्ट तो अब यह तर्मरिक पेपर है अब मैंने इसके उपर क्या करूंगी मैं तो जो है यह है मेरे पास citric acid तो तो अब acid को देखते हैं कि यह कैसे detection करेगा कि यह acid इसके उपर रब करती हूं मैं is there any change in color or not मैंने इसके उपर रब किया तो जो मेरे पास यह बड्ड है इसके उपर आपको दिख रहा है color जो है वह यलूई है means no change in color कोई भी color में changes नहीं आ रहे हैं अब next जो है ऐसे करते हैं कोई base ले लेते हैं I will use baking soda because baking soda also act as a base यह हमारे पास एक अच्छा base है आप detergent भी उसकर सकते हो it depends upon you आपके आ लेना चाहते हो तो अब इससे भी चेक करके देख लेते हैं एक बार कैसा result देता है इसे रब करने पर मेरे पास रेड कलर की जो formation है वह हो रही है रेड कलर की formation हो रही है तो इस जो टर्मरिक है वह बेस को रेड कलर देपता है और जो एसिड है उसके कलर में कोई भी चेंजिस नहीं आते हैं I also wanna show you in solution form ये तो हमने paper की form में चेक कर लिया मैं solution की form में भी आपको दिखाना जाती हूं I have taken baking soda तो अब मैं थोड़ा सा water add कर देती हूं for the formation of its solution की इसका solution जो या उसकी formation हो जाए now I will add little amount of turmeric थोड़ा से मैं turmeric डाल देखती हूं देखो turmeric add करने के बाद इसका color क्या हो गया है इसका color जो है वो इसका color जो है वो yellow से red हो गया है तो ये red color जो है वो ये शो कर रहा है कि ये base है see आप solution form में करके देखोगे तो भी same result आएगा आप with the help of paper करोगे तो भी same result आएगा thank you and please keep supporting my channel also